गुजरात और हिमाचल चुनाव के नतीजों को लेकर टीएमसी सांसद और फ़िल्म अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा ने आज खास अंदाज में कहा कि गुजरात में जो नतीजे दिख रहे हैं, वह खुशी की बात भी है और कईयों के लिए आश्चर्य की बात भी। पूरी सरकार, तमाम मंत्रीगण, तमाम मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री गृह मंत्री ने मेहनत की, रोड शो किया। एक महीना पूरी सरकार वहीं बैठ गई, जैसे लगा पूरा हिंदुस्तान गुजरात में सिमट गया हो। तो मैं समझता हूँ उसका तो असर पड़ा ही होगा। अब बाद में पता चलेगा कि खेल तमाशा हुआ है या नहीं हुआ है। मैं इन बातों पर इसलिए टीका टिप्पणी नहीं कर सकता क्योंकि मेरी टीम वहाँ रेस में नहीं थी। कांग्रेस से आम आदमी पार्टी को लेकर सवाल पूछे जाने पर शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि खराब हुआ है या करवाया गया है, यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बहरहाल जो विजयी हुए हैं, मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ। लेकिन साथ ही साथ यह भी कहना चाहूँगा कि केजरीवाल की मजबूती देखकर लोग घबरा तो नहीं गए। कांग्रेस के पीछे रहने के क्या कारण हैं, उसकी समीक्षा तो वही लोग करेंगे, हम भी करेंगे, लेकिन ऐसा होगा इस तरह उम्मीद नहीं थी। लेकिन जनता जनार्दन ने जो नतीजे दिए हैं उसको स्वीकार करना चाहिए। शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा कि हिमाचल में BJP को जो सफलता नहीं मिली उसके पीछे बहुत बड़ा हाथ विपक्ष का है, खासकर वहां की पेंडुलम पॉलिसी का भी। पांच साल उनका होता है और पांच साल इनका, अक्सर ऐसा देखा गया है। विपक्ष के लिए प्रियंका गांधी का बहुत बड़ा रोल रहा है, सार्थक रोल रहा है। जिस तरह से लोग प्रियंका गांधी को देख रहे थे, सुन रहे थे, उनकी बातों से सहमति जता रहे थे, वह भी अभूतपूर्व रहा। फ़िल्म अभिनेता ने कहा कि हो सकता है बेरोजगारी और महँगाई जैसे मुद्दों को लोगों ने अभी छुआ नहीं। आप दिल्ली एमसीडी के नतीजों को देखें, इसका प्रभाव पूरे देश पर पड़ा। देश की पूरी शक्तियां, शासन प्रशासन जब सब यहां थी, देश की पूरी शक्तियां, शासन प्रशासन सब यहां थे, किसी पर्टिकुलर पार्टी की जीत के लिए और केजरीवाल को परास्त करने के लिए। इसके बावजूद जिस तरह केजरीवाल उभर कर आए हैं, उसके बाद कह सकता हूं कि यह दो बटा एक हुआ है। टीएमसी सांसदों को अक्सर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खरी खोटी सुनाते देखा जाता है, पर इन दिनों टीएमसी सांसद शत्रुघ्न सिन्हा के अंदाज कुछ बदले बदले नजर आ रहे हैं। आसनसोल लोकसभा सीट से टीएमसी सांसद शत्रुघ्न सिन्हा ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पीएम मोदी की जमकर तारीफ की। हालाँकि तारीफ का कारण भी है, खुद सांसद सिन्हा ने कहा कि प्रधानमंत्री ने आसनसोल के साथ बीमार लोगों को आर्थिक सहायता प्रदान कर मदद की है, यह बड़ी बात है। तृणमूल सांसद शत्रुघ्न सिन्हा ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि उन्होंने अपने केंद्र के 28 गंभीर रूप से बीमार रोगियों के इलाज के लिए आवेदन किया था। इनमें से प्रधानमंत्री ने सात मरीजों को आर्थिक मदद दिलवाई है। उनके मुताबिक इन सभी मामलों में औसतन प्रति मरीज डेढ़ लाख से दो लाख रुपए दिए जाते हैं। हालाँकि उनके अनुरोध के बाद प्रधानमंत्री ने रोगियों के लिए तीन लाख रुपए भेजे हैं। तृणमूल सांसद ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने मेरे अनुरोध पर इतना किया, यह बड़ी बात है। बता दें कि अटल बिहारी वाजपेयी का हाथ पकड़कर सांसद शत्रुघ्न सिन्हा BJP में शामिल हुए थे। BJP से सांसद भी चुने गए। उन्होंने राम मंदिर मुद्दे पर बहुत ही उग्र रुख अपनाया। उसके बाद BJP को छोड़कर पहले कांग्रेस, फिर तृणमूल में शामिल हुए। शत्रुघ्न सिन्हा वर्तमान समय में वह तृणमूल के टिकट पर चुने गए आसनसोल से सांसद है। इंटक के जिला अध्यक्ष अभिजीत घटक तृणमूल राज्य के नेता वी शिवदासन के बगल में बैठे तृणमूल सांसद ने कहा, शायद प्रधानमंत्री को याद है कि मैं लंबे समय तक केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री रहा, उसके लिए मैं प्रधानमंत्री का आभारी हूँ। बता दें कि शत्रुघ्न सिन्हा ने चुनावी अखाड़े में मोदी की नीतियों पर जमकर हमला बोला था। हालाँकि तृणमूल सांसद ने अपने केंद्र के मरीजों के लिए मोदी को धन्यवाद दिया। बिहारी बाबू ने कहा कि वे आसनसोल की स्वास्थ्य व्यवस्था को सुधारने के बारे में सोच रहे हैं। उन्होंने आसनसोल में एक मेडिकल कॉलेज बनाने के बारे में सोचा है। ऐसे में आपका इस खबर पर क्या कहना है, जरूर बताइएगा। धन्यवाद।